Hello friends, today we will discuss commutator property of the operators. Okay, so when the two operators are said to commute each other, okay, when what is commutator? आज हमने commutator के बारे में डिस्कस करना है और दो ऑपरेटर्स को कब वो कम्यूट कर रहे हैं आपस में उसके बारे में देखना है कि कब हम कब बोलेंगे कि दो ऑपरेटर्स आपस में कम्यूट कर रहे हैं। Okay, so first of all what is commutator and commutator property को आज हम डिस्कस कर रहे हैं। वैसे हमने ऑपरेटर की प्रॉपर्टीज़ पहले वाली वीडियो में भी डिस्कस करी हैं, आज हम commutator प्रॉपर्टी करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम हार्मिशियन ऑपरेटर के बारे में करेंगे। ओके, फिर हमारा ऑपरेटर वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक क्वेश्चन आ ही जाता है in commutator operator. Okay, commutator operator में से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। यस, सो commutator operator में क्या होता है, commutator प्रॉपर्टी में क्या होता है, हम जो दो ऑपरेटर्स हैं दोनों ऑपरेटर्स की पोजीशन को इंटरचेंज करेंगे। Let us suppose हमारे पास दो ऑपरेटर्स हैं A and B. Okay, so अगर हम ए ऑपरेटर को पहले लिख रहे हैं एंड बी ऑपरेटर को बाद में लिख रहे हैं, फिर एक बार हम क्या कर रहे हैं, बी ऑपरेटर को पहले लिख रहे हैं, ए ऑपरेटर को बाद में लिख रहे हैं। ओके, सो इन दोनों की, इन दोनों की, सो ऑपरेटर है, ऑपरेटर is, operator के ऊपर हम क्या लगा देंगे, टोपी लगा देंगे। सो अब देखो A dot B, B dot A, इन दोनों को हमने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। A dot B minus B dot A करके देखना है। अगर तो ये वाला इसका result means A dot B minus B dot A, इसका रिजल्ट क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, उसका मीनिंग क्या है कि ये दोनों ऑपरेटर्स आपस में कम्यूट कर रहे हैं। Okay, A and B commute with each other if A dot B minus B dot A comes out to be equal to zero. Okay, so if A dot B minus B dot A is not equal to 0, then the two operators A and B do not commute with each other. Okay, so if, uh, हम इसको लिख सकते हैं कि A and B commute अगर A dot B minus B dot A not equal to 0 है, then we can say A and B do not commute. Okay, A and B do not commute. So अब देखो commutator में होता क्या है, हम क्या करते हैं, पोजीशन को इंटरचेंज करते हैं, ऑपरेटर की पोजीशन को इंटरचेंज करते हैं एंड सब्ट्रैक्शन के रिजल्ट को एनालाइज करते हैं। अगर तो सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट जीरो आ रहा है फिर तो हमारे पास क्या है, दोनों ऑपरेटर्स कम्यूट कर रहे हैं, अदरवाइज दोनों ऑपरेटर्स आपस में कम्यूट नहीं कर रहे। ओके, सो अगर तो दो ऑपरेटर्स आपस में कम्यूट कर रहे हैं, if the two operators commute with each other, then we can find those, the, we can find the value of those operators simultaneously. हम क्या कर सकते हैं, उन दोनों वेरिएबल्स की, उन दोनों ऑब्जर्वेबल की वैल्यू हम इकट्ठे साइमल्टेनियसली फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है कि जो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या कहता है कि हम साइमल्टेनियसली दो ऑब्जर्वेबल की वैल्यू क्या है फाइंड आउट नहीं कर सकते। बट यहाँ पे क्या है, अगर दो ऑपरेटर्स कम्यूट कर रहे हैं, इसका मीनिंग क्या है कि हम उस ऑब्जर्वेबल की, उन दो ऑब्जर्वेबल की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं साइमल्टेनियसली। मीन्स अगर दो ऑपरेटर्स कम्यूट कर रहे हैं तो जो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है वो वायलेट हो रहा है। ओके, सो हम यहाँ पे लिख सकते हैं अगर कम्यूट कर रहे हैं तो वो वायलेट कर रहे हैं किसको, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को। Okay, Heisenberg's uncertainty principle, violate Heisenberg uncertainty principle. और जब आपके पास क्या है, जो ए एंड बी है वो कम्यूट नहीं कर रहे, मीन सब्ट्रैक्शन का result not equal to zero आ रहा है, तो उसका मीनिंग क्या है, हम उन दोनों ऑब्जर्वेबल्स की वैल्यू एक टाइम पे फाइंड आउट नहीं कर सकते, मीन्स वो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को ओबे कर रहे हैं, वायलेट नहीं कर रहे। सो हम इसके साथ लिख सकते हैं कि ओबे करते हैं अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को। ओके, सो आपको ये बात बड़े ध्यान से समझ में आ जानी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है कि अगर दो, दो ऑपरेटर्स आपस में कम्यूट कर रहे हैं, मीन्स सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट ज़ीरो है, तो उन दोनों ऑपरेटर्स की वैल्यू हम साथ में इकट्ठे साइमल्टेनियसली फाइंड आउट कर सकते हैं, मीन्स वो दोनों ऑपरेटर्स हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को वायलेट कर रहे हैं। ओके, सो ये था हमारे पास कि commutator को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं। For example if we write A comma B with square brackets, okay, with square brackets अगर आपको ए कोमा बी नज़र आ रहा है, उसका मीनिंग क्या है कि दोनों ऑपरेटर्स का commutator पूछा गया है, commutator पूछा गया है। ओके, सो इसका रिजल्ट क्या होता है, हमने क्या करना है, A B minus B A करना है, और साथ में फंक्शन तो हो गई। सो ये क्या है, फंक्शन है। पहले हमने क्या करना है, इसका मतलब क्या हो गया, A B psi minus B A psi. इसका मीनिंग क्या है कि हम पहले साई पे ए लगाएंगे फिर बी लगाएंगे। यहाँ पे क्या है, हम साई पे पहले बी लगाएंगे फिर ए लगाएंगे। ओके, और दोनों की सब्ट्रैक्शन देखेंगे, अगर तो वो जीरो आ रही है मीन्स दोनों ऑपरेटर्स कम्यूट कर रहे हैं, अदरवाइज दोनों ऑपरेटर्स कम्यूट नहीं कर रहे। सो ये आपके पास हो गया A comma B with square brackets, that is called as commutator. एक आपके पास होता है anti commutator. Okay, anti commutator क्या होता है, yes, anti commutator. Anti commutator, anti commutator को हम डिनोट करते हैं, अगर आप स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे साथ में आपको प्लस का साइन नजर आएगा अगर उन्होंने एंटी commutator पूछा है। ओके, अगर आप स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ कर रहे हो तो साथ में आप प्लस का साइन यूज़ करोगे। एंड अगर आप स्क्वायर ब्रैकेट नहीं यूज़ कर रहे, कर्ली ब्रैकेट्स यूज़ कर रहे हो, तो उसका मीनिंग भी क्या है, एंटी commutator. अगर आप कर्ली ब्रैकेट्स यूज़ कर रहे हो उसका मीनिंग भी क्या है, anti commutator. And anti commutator का रिजल्ट क्या होता है, A B plus B A. हमने ऊपर क्या किया था, माइनस बी ए, यहाँ पे क्या होता है, plus B A. Anti commutator में हम प्लस साइन यूज़ करते हैं एंड commutator में हम नेगेटिव साइन यूज़ करते हैं। ओके, सो Anti commutator को आप क्या लिख रहे हो, A B plus B A. इसका मीनिंग आपने ये नहीं बोलना कि अगर कोई भी दो ऑपरेटर्स आपस में कम्यूट नहीं कर रहे तो वो एंटी कम्यूट कर रहे हैं, ये बात गलत है। अगर दो ऑपरेटर्स कम्यूट नहीं कर रहे तो आप उनको यही लिखोगे कि वो कम्यूट नहीं कर रहे, डू नॉट कम्यूट। आप उसको ऐसे नहीं कर, लिखोगे कि अगर कम्यूट नहीं कर रहे तो एंटी कम्यूट हो गया। ये दोनों अलग अलग हैं, कम्यूट है, कम्यूट का रिजल्ट एंड एंटी कम्यूट का रिजल्ट, दोनों का रिजल्ट अलग अलग है। आपने इनको ऐसे नहीं बताना कि अगर कोई भी दो ऑपरेटर्स कम्यूट नहीं कर रहे तो इसका मतलब वे है कि वो एंटी कम्यूट कर रहे हैं, ये नहीं है। ओके, सो एंटी कम्यूट के टाइम आपने प्लस साइन यूज़ करना है, कम्यूट के टाइम आपने माइनस साइन यूज़ करना है। नेक्स्ट अब हम आते हैं commutator की प्रॉपर्टीज़ पे। ओके, commutator की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने commutator फाइंड आउट करना है, पहले हम प्रॉपर्टीज से पहले देख लेते हैं। अगर आपने commutator फाइंड आउट करना है, सपोज आपने करना है डी बाई डी एक्स का and x raise to power n, इसका आपने commutator फाइंड आउट करना है, ये दोनों ऑपरेटर्स हैं। ओके, एंड साथ में हमने कोई भी फंक्शन ले लिया psi x, psi x is any function and there are two operators d by dx that is differentiation, first order differentiation and x raised to power n. Okay, so इसका मीनिंग क्या है, हमने क्या करना है, d by dx dot x raised to power n psi x minus x raised to power n d by dx of psi x। इसका मीनिंग यही है, a b minus b a, a b minus b a मैंने कर दिया। अब देखो आपने d by डी एक्स किसका करना है, x raise to power n psi x का। सो मीन्स आपके पास क्या है, दो वेरिएबल्स की क्या है, मल्टीप्लिकेशन है। अब इसकी डिफरेंशिएशन आप कैसे करोगे, first function as it is, आपके पास दो फंक्शंस हो गए ना, first function as it is, differentiation of second function. So मैंने क्या किया, x raise to power n ऐसे ही रख लिया, d by d x psi x, okay, plus psi x as it is, d by d x of x raise to power n, and x raise to power n का डिफरेंशिएशन क्या होगा, n x raise to power n minus one, okay, minus x raise to power n d by d x psi x. So अब देखो ये वाली टर्म इस टर्म के साथ कैंसिल होगी बिकॉज ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है। सो मीन्स आपके पास जो रिजल्ट है वो क्या आ गया, n x raise to power n minus one psi x. Okay, so psi x तो फंक्शन है, साई एक्स तो फंक्शन ही है, वो तो हमें एज सच मिल गया, बट हमें जरूरत किस किस चीज़ की है कि हमें ऑपरेटर का जो commutator है, commutator का रिजल्ट क्या आया। सो यहाँ पे आपके पास जो d by d x comma x raise to power n, इसका जो commutator है वो किसके इक्वल आ गया, n x raise to power n minus one. इसको देख के आपको क्या लगता है, इसको देख के आपको क्या लगता है कि हमने जैसे x raise to power n की डिफ्रेंशिएशन ही की हुई हो, क्योंकि x raise to power n की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, n x raise to power n minus one. So अगर आपके पास कोई भी आपके पास commutator आता है जैसे d by d x of x cube आता है। तो इसको सॉल्व करने की बजाय आप सीधा ही लिख सकते हो क्या आएगा इसका, एक्स क्यूब की डिफ्रेंशिएशन, एक्स, एक्स क्यूब की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, three x square. Okay, so इसका मीनिंग क्या है, आपको देखने से क्या पता चलता है कि अगर, अगर आपके commutator में, अगर आपके commutator में एक ऑपरेटर, एक ऑपरेटर कौन सा है, फर्स्ट ऑर्डर डिफ्रेंशिएशन है, एक ऑपरेटर कौन सा है, फर्स्ट ऑर्डर डिफ्रेंशिएशन है, तो आपके पास उसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, जो भी उस फंक्शन की दूसरे वाले ऑपरेटर की डिफ्रेंशिएशन आ जाएगी, दूसरे वाले ऑपरेटर की डिफ्रेंशिएशन आ जाएगी। अगर इन दोनों में से एक ऑपरेटर कौन सा है, एक ऑपरेटर कौन सा है आपके पास, d by d x, that is first order derivative. Okay, so इसको देखने से क्या लगता है कि डिफ्रेंशिएशन ही commutator है, कि डिफ्रेंशिएशन ही commutator है, बट ये रियल नहीं है, ये मतलब हमेशा ट्रू नहीं है। हमेशा ट्रू क्यों नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ तभी वैलिड है ये जब आपके पास एक ऑपरेटर कौन सा हो, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हो। हमेशा ये ट्रू नहीं है। आप ऐसे नहीं बोलोगे कि अगर आपके पास ये आ गया d square upon d x square, x square आ गया, अगर आपके पास ये आ गया, आपको ये ऐसे नहीं करना कि एक्स स्क्वायर की दो बार डिफ्रेंशिएशन कर दो वो इसका रिजल्ट आ जाएगा। ये आपको करके देखना पड़ेगा, ये आपको करके देखना पड़ेगा। बाकी एक दो ट्रिक्स होंगी वो मैं आगे आपको बता देती हूँ। सो, वैसे ही आपको करके देखना पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक्स स्क्वायर का दो बार डेरिवेटिव कर दो। ओके, सो डेरिवेटिव आपने तभी करना है जब एक ऑपरेटर कौन सा हो, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हो। ओके, सो ये काफ़ी अच्छा पॉइंट है। काफ़ी बार आपको क्या है एग्जाम में मीन्स क्वेश्चन करने की भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि अगर आपको ये रिजल्ट नहीं पता फिर तो ऑब्वियसली आप करके देखोगे, फिर तो आपको पाँच मिनट लगाने पड़ेंगे। बट अगर आपको ये रिजल्ट पता है, सारा कुछ टिप्स पे याद है, तो फिर आप एक सेकंड में भी, एक सेकंड भी नहीं लगेगा आपको, तुरंत आप ऑप्शन देखोगे और आपका रिजल्ट तैयार हो जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट अब हम देख रहे हैं properties. Okay, properties of commutator, properties of commutator. आज हमने commutator ही करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो आज हम अकेला commutator ही करेंगे। प्रॉपर्टीज ऑफ commutator, जो फर्स्ट प्रॉपर्टी है commutator की वो है कि commutator is always anti symmetrical. Okay, commutator is always anti symmetrical, anti symmetrical. Commutator क्या होता है, एंटी सिमेट्रिकल होता है। Anti symmetric and symmetric function का क्या मीनिंग होता है, anti symmetric and symmetric function का क्या होता है कि अगर आप एफ एक्स में, एफ एक्स में आपके पास कोई भी फंक्शन है एफ एक्स, आप एक्स को माइनस एक्स चेंज कर दो बट फंक्शन के रिजल्ट पे कोई भी चेंज ना आए, means f of x is equal to f of minus x, इसको हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल। बट अगर आपके पास f of x is equal to minus f of minus x आ रहा है, मीन्स एक्स को नेगेटिव पुट करने पे आपका जो फंक्शन है वो भी नेगेटिव बन जाता है। सपोज आपने एक्स स्क्वायर लिया है फंक्शन, आप एक्स को माइनस एक्स करोगे तो वो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, मीन्स सिमेट्रिकल है। अगर आप एक्स क्यूब ले रहे हो तो एक्स को माइनस एक्स पुट करने पे क्या आ जाएगा, माइनस एक्स क्यूब आ जाएगा। उसका मीनिंग क्या है कि ये एंटी सिमेट्रिकल है। ओके, सो इसका मीनिंग क्या है कि commutator एंटी सिमेट्रिकल है। इसका मीनिंग क्या है कि अगर आपको ए कॉमा बी है, ए कॉमा बी है, ए कॉमा बी को हम क्या लिखते हैं, A B minus B A, A B minus B A. So अगर आपको बी कॉमा ए लिखना है, B comma A, B comma A means आपने क्या किया, दोनों ऑपरेटर्स की पोजीशन को इंटरचेंज कर दिया commutator में। मींस पहले हमने ए कॉमा बी देखा, फिर हम बी कॉमा ए देख रहे हैं। बी कॉमा ए को आप क्या लिखोगे, B A minus A B. अब इन दोनों को देखो आप, इन दोनों को देखो आप, ये किसके इक्वल है, minus of A B minus B A, means minus of A comma B. इसका मीनिंग क्या है कि B comma A is equal to minus of A comma B. इसका मीनिंग क्या है कि जो commutator प्रॉपर्टी है is always anti symmetrical in nature. For example आपने किया था कि d by d x of four x square क्या है, यस आप ही बताओ कि d by d x of four x square किसके इक्वल है। ये क्या है, फोर है, ये तो कॉमन आ जाएगा बिकॉज ये तो कांस्टेंट है, फोर कॉमन आ जाएगा। आपको क्या देखना है, डी बाई डी एक्स का किसके साथ ऑपरेटर देखना, किसके साथ commutator देखना है, एक्स स्क्वायर के साथ। सो इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा, टू एक्स आ जाएगा ना अंदर, मीन्स आपके पास आंसर क्या आ गया, एट एक्स। बट अगर आपको क्वेश्चन में दिया हो four x square comma d by d x, इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर भी आप डिफ्रेंशिएशन ही लिख सकते हो बट विद नेगेटिव साइन आएगा, क्योंकि अब डी बाई डी एक्स क्या है, पीछे है। सो अगर आप इसको आगे लेके आओगे तो ये क्या हो जाएगा, डी बाई डी एक्स आगे आ गया कॉमा फोर एक्स स्क्वायर, इसके आगे नेगेटिव साइन लग जाएगा बिकॉज जो आपके पास commutator है वो ऑलवेज एंटी सिमेट्रिकल होता है। Okay, so A comma B is equal to minus of B comma A. अगर आपको दोनों कोमा से पहले एंड बाद में आपने इंटरचेंज करना है तो ऑब्वियसली आपको नेगेटिव साइन लगाना पड़ेगा। सो, इसका मीनिंग क्या है कि जैसे हमने देखा था कि d by d x x raise to power n, इसके जो आपके पास commutator था वो किसके इक्वल आया था, n x raise to power n minus one. अगर आप देखोगे x raise to power n comma d by d x, इसका commutator किसके इक्वल आ जाएगा, minus n x raise to power n minus one. Okay, minus n x raise to power n minus one. अब देखो, अब हम यही से ही एक रिजल्ट निकाल सकते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये रिजल्ट कौन सा है, अगर आपको आ जाए P x comma x raise to power n, P x comma x raise to power n, yes. So P x किसके इक्वल होता है, पी एक्स का commutator मैंने आप, सॉरी, पी एक्स ऑपरेटर किसके इक्वल होता है, मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताया हुआ है। पी एक्स का ऑपरेटर होता है minus I h cut curl upon curl x. Okay, minus I h cut curl upon curl x. तो आप इसको क्या लिख सकते हो, minus I h cut curl upon curl x comma x raise to power n. Minus I h cut तो बाहर आ जाएगा क्योंकि ये तो कॉन्स्टेंट है, curl upon curl x comma x raise to power n. So ये तो वही चीज़ बन गई ना जो मैंने अभी बताई आपको। सो इसका रिजल्ट क्या है आपके पास, n x raise to power n minus one. So means minus I h cut N x raise to power n minus one. So ये किसका रिजल्ट आ गया, P x x raise to power n. ये ना डायरेक्ट पेपर में पूछे जाते हैं, ये डायरेक्ट पेपर में पूछे जाते हैं कि इसका रिजल्ट क्या होगा, इसका commutator की वैल्यू बताओ। सो आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आपने बस यही देखना है कि पी एक्स है, पी एक्स का मीनिंग क्या होता है, minus I H cut curl upon curl x, curl upon curl x का एक्स रेज टू पावर एन के साथ commutator क्या होता है, n x raise to power n minus one. एक ट्रिक मैं और बता रही हूँ, अगर आपको x raise to power n आगे आ जाए पी एक्स, इसका क्या हो जाएगा, आगे प्लस साइन आ जाएगा, यहाँ पे माइनस था, अब हम ये प्लस में चेंज हो जाएगा, I h cut n x raise to power n minus one. Okay, so देखो यहाँ पे क्या था हमारे पास, एक्स की पावर थी, एक्स की पावर एन थी, यहाँ पे भी एक्स की पावर एन थी, तो हमने क्या किया, n x raise to power n minus one, n x raise to power n minus one कर दिया। जब, जब एक्स आगे हो, जब एक्स आगे हो तो आपने पॉजिटिव लिखना है, जब पी एक्स आगे हो तो आपने नेगेटिव लिखना है। एक रिजल्ट और यहीं से आता है कि अगर आपके पास हो P x raise to power n comma x, अब हमने जो एन पावर है वो किस पे कर दी, पी एक्स पे, P x raise to power n x कर दिया, P x raise to power n x कर दिया, इसका जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, देखो पी एक्स आ गया, अगर पी एक्स आ गया है तो आपने क्या लगाना है, नेगेटिव साइन लगाना है, नेगेटिव आई एच कट लगा दिया, माइनस आई एच कट लगा दिया। ओके, अब एन की एन पावर किस पे है, पी एक्स पे, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, n P x raise to power n minus one. यहाँ पे एन पावर किस पे थी, एक्स पे, तो हमने क्या लिखा था, n x raise to power n minus one. यहाँ पे एक्स, यहाँ पे जो एन पावर है वो किस पे है, पी एक्स पे, सो हमने क्या लिख दिया, n P x raise to power n minus one. Okay, so similarly अगर आपके पास है n P x raise to power n minus one, इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, I h cut n P x raise to power n minus one. Okay, so ये मैं अभी आपको करके दिखा रही हूँ कि P x raise to power n x है तो ये रिजल्ट कैसे आता है, ये हम अभी करेंगे, बट आपको ये चारों फॉर्मूला याद होने चाहिए, ये चारों रिजल्ट याद होने चाहिए। सो अगर एग्जाम में आपको डायरेक्टली आता है तो आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, चारों रिजल्ट अब मैंने ट्रिक भी बता दी आपको। अगर x raise to power n है तो n x raise to power n minus one आएगा, अगर p x raise to power n है तो n p x raise to power n minus one आएगा, अगर पी एक्स आ गया है तो नेगेटिव साइन आएगा, अगर एक्स आ गया तो पॉजिटिव साइन आएगा। ओके, सो ये था आपके पास anti symmetrical property. Okay, so next देख रहे हैं हम, जैसे अब देखो आपने करना है पी एक्स वाला ही करना है। ओके, पी एक्स वाला ही करना है, वो हम अभी कर रहे हैं। ये था आपके पास एंटी सिमेट्रिकल प्रॉपर्टी। ओके, जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो है लिनियरिटी। लिनियरिटी, यस, लिनियरिटी का मीनिंग क्या है कि सपोज आपने क्या करना है, ए ऑपरेटर है उसका आपने commutator फाइंड आउट करना है B operator plus C operator के साथ। आपने commutator फाइंड आउट करना है ए ऑपरेटर का B operator plus C operator के साथ, तो इसका रिजल्ट क्या होगा, पहले आप ए को बी के साथ करोगे, पहले आप ए का बी के साथ करोगे, फिर प्लस, अगर प्लस है तो प्लस लगा दो, अगर माइनस है तो माइनस लगा दो। यहाँ पे क्या है, प्लस है तो मैंने क्या किया, प्लस लगा दिया। फिर मैंने क्या किया, ए ऑपरेटर सी, पहले हमने ए को बी के साथ देखा, फिर ए को सी के साथ देखा। सिमिलरली अगर आपके पास आता है A operator comma B operator plus C operator plus D operator, तो आप क्या करोगे? सिंपली जैसे हम मल्टीप्लाई नहीं करते, जैसे आपने एक ए को बी प्लस सी से मल्टीप्लाई करना है तो आप क्या करते हो, A B plus B C, वैसे ही कर रहे हैं हम। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहले आप ए का ऑपरेटर दे, ए का Commutator देखोगे बी के साथ, फिर आप ए का देखोगे सी के साथ, फिर आप ए का देखोगे डी के साथ। ओके, सो अगर आपके पास आता है A plus B comma C plus D, इसका आप कैसे करोगे? पहले आप ए का सी डी के साथ करोगे, फिर आप बी का सी डी के साथ करोगे। Okay, so A comma C plus A comma D plus A comma plus B comma C plus B comma D. Okay, so I think आपको समझ में आ गया। अगर प्लस साइन है तो प्लस यूज़ करोगे, अगर माइनस साइन है तो माइनस यूज़ करोगे। नेक्स्ट ये है आपके पास लीनियरिटी प्रॉपर्टी। नेक्स्ट है आपके पास distributive property. Yes, distributive property. Distributive property का मीनिंग क्या है? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का मीनिंग क्या है? जैसे यहाँ पे तो आपके पास क्या था, प्लस था या फिर माइनस था। ओके, प्लस था या फिर माइनस था। अगर आपके पास मल्टीप्लिकेशन है दो ऑपरेटर्स की, जैसे देखो आपको ए ऑपरेटर का Commutator फाइंड आउट करना है किसके साथ, ए ऑपरेटर का बी सी के साथ फाइंड आउट करना है। ए ऑपरेटर का आपको Commutator फाइंड आउट करना है किसके साथ, बी सी की प्रोडक्ट के साथ। अब आप इसको कैसे करोगे, आपने जो बी सी का कॉम्बो है ना, जो बी एंड सी का कॉम्बो है उसको नहीं तोड़ना। मीन्स अगर ये पहले बी है तो पहले बी ही लिखना है, अगर पहले सी है तो पहले सी ही लिखना है। जैसे देखो ए कॉमा बी सी है, आपने क्या करना है, ए कॉमा बी लिखना है, फिर सी लिखना है, प्लस एक बार सी को बाहर लिख लिया, एक बार बी को बाहर लिखेंगे, plus B A comma C. एक बार आपने ए का बी के साथ करना है, फिर आपने ए का सी के साथ करना है। जब आप ए का बी के साथ करोगे तो सी पीछे आ जाएगा, जब आप ए का सी के साथ करोगे तो बी आगे आ जाएगा। आपने बी पीछे नहीं लिखना, क्योंकि पहले बी आएगा फिर सी आएगा, पहले बी आएगा फिर सी आएगा। आपने बी सी को सी बी नहीं बनाना, बी सी का कॉम्बो बी सी ही रखना है। ओके, सो अगर आपके पास सपोज आता है A operator comma C B ऐसे आते हैं, तो आप इसको कैसे करोगे? Yes, A operator comma C operator, बाहर क्या आ जाएगा, B operator plus C operator बाहर आ जाएगा, A operator comma B operator. ये होती है आपके पास डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। आपको यहाँ पे जो भी मल्टीप्लिकेशन का कॉम्बो है उसको ऐसे ही रखना है, उसको ऐसा नहीं है अगर बी सी है तो उसको सी बी नहीं बनाना। ओके, अगर बी आ गया है तो बी को सी के पहले ही लिखना है, बी को सी से पहले ही लिखना है। ओके, सो इसका जो जैसे इसको हमने यूज़ करना है, इसको हम यूज़ कहाँ पे कर सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल आपने पता करना है x comma P x square, x comma P x square की वैल्यू पता करनी है। So x comma P x square को आप क्या लिख सकते हो, x comma P x dot P x, x comma P x dot P x. So x comma P x dot P x का मीनिंग क्या है, इसको आप ए मान लो, इसको आप बी मान लो। ओके, सो पहले आप एक्स का ए के साथ देखोगे, जब आपने एक्स का ए के साथ देखा तो जो बी है उसको हमने बाहर लिख लिया, प्लस जब आप एक्स का बी के साथ देखोगे तो ए को बाहर लिख लोगे।
Okay, so x and P x, x and P x का जो आपके पास commutator है वो किसके इक्वल होता है, एक्स कोमा पी एक्स। हमने अभी किया था माइनस आई एच कट, यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा क्योंकि एक्स आ गया। ओके, एक्स आ गया तो हम प्लस लिखेंगे, I H cut, I H cut आ जाएगा, n x raise to power n minus one, यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है one, x raise to power one ही है ना, so means x raise to power zero आ जाएगा, वो वन ही बन जाएगा। I H cut P x plus यहाँ पे पी एक्स है, I H cut. Okay, so अब देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा, two I H cut P x, two I H cut P x. Means मैंने जैसे आपको बताया था, मैंने क्या बताया था आपको कि आपने इसका रिजल्ट अगर पहले वाले रिजल्ट से देखो आप तो क्या आएगा, x raise x comma P x square है, x comma P x raise to power n का मैंने रिजल्ट आपको क्या बताया था, yes x comma P x raise to power n का रिजल्ट आपके पास आया था I H cut n P x raise to power n minus one. यहाँ पे P x raise to power n minus one क्यों किया, क्योंकि पी एक्स की पावर एन है। ओके, सो अब देखो आप यहाँ से एन की वैल्यू टू पुट करनी है हमने, I H cut two P x raise to power two minus one one. देखो सेम रिजल्ट आ रहा है, सेम रिजल्ट आ रहा है ना। सो मैंने बोला था ना आपको प्रूव करके दिखाऊंगी मैं। सो सिमिलरली अगर आपके पास x comma P x cube आ रहा है फिर भी आप ऐसे ही कर सकते हो, पी एक्स क्यूब को आप P x square dot P x लिख सकते हो। ओके, सो आप ऐसे ही कर सकते हो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आता है। वैसे आपको जरूरत नहीं है, जो मैंने चार रिजल्ट्स बताए हैं सिर्फ वही याद रखो। X raise to power n, अगर आपके पास एक्स आ गया तो आपने क्या करना है, प्लस का साइन यूज़ करना है। अगर पी एक्स आ गया तो आपने माइनस का साइन यूज़ करना है, और जिसकी पावर एन है उसी को ही आपने n x raise to power n minus one करना है। अगर P x raise to power n है तो आपने n P x raise to power n minus one करना है। ओके, सो ये थी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपके पास कि जो आपके पास ऑपरेटर है, जो ऑपरेटर है वो अपने आप के साथ क्या करते हैं, हमेशा कम्यूट करते हैं। Operator always commute with itself और its power. Okay, operators, third property क्या है, फोर्थ प्रॉपर्टी होगी। Okay, operators always commute with itself, operators always commute with itself और इट्स पावर। अपने साथ या उसकी पावर के साथ हमेशा कम्यूट करते हैं। जैसे देखो अगर आपको आ गया क्वेश्चन में x operator comma x operator, इसका आपने commutator फाइंड आउट करना है तो वो हमेशा जीरो आएगा रिजल्ट। इसको आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको रिजल्ट नहीं पता तो आप, अगर आपको ये वाला प्रॉपर्टी याद नहीं रहा, सपोज आपको ये वाला प्रॉपर्टी मिस हो गया दिमाग से, ओके, आपको याद नहीं रहा, ये वाला प्रॉपर्टी आपको याद नहीं रहा, तो आप क्या करोगे, सॉल्व करते करते पाँच मिनट लगा दोगे, बट जो रिजल्ट आने वो तो जीरो ही आना है। ओके, जो आपके पास दो ऑपरेटर्स आपस में हमेशा कम्यूट करते हैं, या फिर अगर आपके पास आ रहा है x operator comma x operator का स्क्वायर भी आ रहा है तो भी वो जीरो के इक्वल होगा, क्योंकि अपने आप के साथ या फिर अपनी पावर के साथ हमेशा कम्यूट करते हैं। जैसे अगर आपको आ रहा है डी बाई डी एक्स से पहले आया हुआ है पेपर में d by d x comma d by d x का स्क्वायर, अगर आपको इसका commutator फाइंड आउट करना है तो वो आप चाहे फाइंड आउट कर लो चाहे ना भी करो, ये हमेशा जीरो के इक्वल आएगा।
ये हमेशा ज़ीरो के इक्वल आएगा क्योंकि ऑपरेटर अपने आप के साथ और अपनी पावर के साथ हमेशा कम्यूट करते हैं। फिफ्थ प्रॉपर्टी है operator always commute, operator always commute with a constant, always commute with a constant, operator always commute with a constant. Okay, so अगर आपको आ रहा है डी बाई डी एक्स का ए के साथ, तो आप क्या लिख दोगे, ज़ीरो, आंखें बंद करके ज़ीरो लगा देना क्योंकि ये क्या है, कांस्टेंट है। अगर कोई भी कांस्टेंट के साथ आपको commutator फाइंड आउट करना आ रहा है ना, तो उसका क्या आंसर आएगा, ज़ीरो हमेशा। Operator always commute with a constant. Okay, so अगर आपके पास क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे अगर हम लिखें x square P x square, yes जी सॉल्व करके देखो, पहले आप खुद सॉल्व करके देखो फिर आंसर मैच करना, आप गलती करोगे पक्का। X square comma P x square, इसका आप commutator फाइंड आउट करो क्या आएगा। यस, मैंने क्या किया, x square comma P x dot P x कर लिया। आप चाहे एक्स डॉट एक्स कर लो, एक ही बात है, x dot x P x square कर लो या फिर x square P x dot P x कर लो, आंसर सेम ही आएगा। सो, इसको आप सॉल्व करो तो क्या आएगा, x square P x P x plus P x x square P x. इसका रिजल्ट क्या आएगा, एक्स आ गया तो मीन्स आप क्या करोगे, आई एच कट लगाओगे, two I h cut x P x, ये वाला पी एक्स मैंने बाद में लिखा है, ओके, प्लस ये वाला पी एक्स मैंने लिख लिया, इसका रिजल्ट क्या आएगा, two I h cut x. So अब देखो, अब ये टू आई एच कट तो आपने कॉमन ले लिया। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो मिस्टेक है वो क्या हो सकती है, आप एक्स पी एक्स को पी एक्स एक्स भी लिख सकते हो। आपने पक्का यही मिस्टेक की होगी, आपने क्या कर दिया होगा, एक्स पी एक्स को पी एक्स एक्स के इक्वल मान लिया होगा और आपने क्या किया होगा, four I h cut x P x answer निकाल दिया होगा, वो भी ऑप्शन में पड़ा हुआ है। आपने क्या किया, four I h cut x P x answer निकाल दिया, बट वो नहीं आएगा क्योंकि जो आपके पास x P x plus P x x आएगा, जो एक्स पी एक्स है वो पी एक्स एक्स के इक्वल नहीं है, because x P x आपस में कम्यूट नहीं करते, एक्स पी एक्स आपस में कम्यूट नहीं करते। अगर ये कम्यूट नहीं करते means x P x minus minus P x x minus P x x is not equal to zero. But अगर आप इसको four I h cut x P x लिख रहे हो मीन्स आपने क्या कर दिया, इन दोनों को कम्यूट कर दिया। बट इसका रिजल्ट तो हमें पता है क्या होता है, एक्स पी एक्स का रिजल्ट तो आपको पता है ना क्या होता है। सो, आपने क्यों किया ऐसा, ओके, सो इसका रिजल्ट तो हमें पता है आई एच कट होता है, सो ऐसा नहीं होगा, x P x plus P x x ही होगा इसका answer. Okay, two I h cut x P x plus P x x. So हमने पांच प्रॉपर्टीज देख ली, operator always commute with itself और with its power and operator always commute with a constant. Next property देखो, सिक्स प्रॉपर्टी क्या है, जो ऑपरेटर है अगर दोनों के दोनों ऑपरेटर, जैसे commutator दो ऑपरेटर्स का देख रहे हैं हम, वो दोनों के दोनों ऑपरेटर्स मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर्स हैं, मीन्स जो उनकी ऑपरेशन है वो मल्टीप्लिकेशन है, तो वो हमेशा आपस में कम्यूट करेंगे। Okay, operators with multiplication as their operation, operators with multiplication as their operation always commute with each other, always commute with each other. ये जो हम कर रहे हैं ना, सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ अगर आपके टिप्स पे हैं बिल्कुल, तो आपका क्वेश्चन एक सेकंड में हो जाएगा। बट अगर आपको क्वेश्चन देख के ये नहीं पता लगा कि मैंने प्रॉपर्टी कौन सी लगानी है या फिर कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है इस पर, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है वीडियो देखने का। सो वीडियो अगर देख रहे हो मीन्स आप ना इसको याद करो, वैसे ही वीडियो देख के मत छोड़ो इसको। ओके, आप नोट्स बनाओ और हर रोज़ इसको रिवाइज़ करो, रोज़ रोज़ याद करो, फिर ही तभी आपको क्या है बाद में क्या है मोटिवेशन मिलेगा। क्योंकि अगर आपको कोई भी, कोई भी आपका फ्रेंड का भी क्वेश्चन पूछता है तो आपको आता हो, अगर आपको नहीं आता होगा ना तो फिर आप पक्का डीमोटिवेट होगे। ओके, सो मोटिवेशन के लिए क्या ज़रूरी है, दोबारा दोबारा रिवीजन ज़रूरी है, बार बार रिवीजन ज़रूरी है। So operators with multiplication as their operation always commute with one another. For example, जैसे देखो हमें पता है जो पोजीशन का ऑपरेटर है एंड जो पोटेंशियल एनर्जी का ऑपरेटर है, वो दोनों की जो ऑपरेशन है वो क्या है, मल्टीप्लिकेशन है। हमने देखा ही था लास्ट वीडियो में। आपके पास जो पोजीशन ऑपरेटर है एंड जो आपके पास पोटेंशियल एनर्जी का ऑपरेटर है, दोनों की जो ऑपरेशन है वो मल्टीप्लिकेशन है। सो मीन्स अगर आप इन दोनों का, इन दोनों का Commutator देख रहे हो तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, जीरो आएगा। फॉर एग्जाम्पल आपको क्वेश्चन आ गया, आपने एक्स का Commutator फाइंड आउट करना है with H X. H X क्या है आपके पास, Hamiltonian operator. Okay, Hamiltonian operator क्या होता है, टोटल एनर्जी का operator. Total energy means to say kinetic energy plus potential energy. So means आपने एक्स का Commutator फाइंड आउट करना है किसके साथ, के एक्स प्लस वी एक्स के साथ। के क्या है, पोटें-, के क्या है आपके पास, काइनेटिक एनर्जी, वी क्या है, पोटेंशियल एनर्जी। सो अब इस पे आप कौन सी प्रॉपर्टी लगा दोगे, लीनियरिटी प्रॉपर्टी लगा दोगे। आपको देख के ना पता लगना चाहिए कौन सी प्रॉपर्टी लगा रही हूँ मैं। सो, इसको तो आपको जरूरत कर, जरूरत ही नहीं है, एक्स कॉमा वी एक्स तो जीरो ही हो जाएगा। मीन्स आपको क्या चाहिए, सिर्फ और सिर्फ एक्स कॉमा के एक्स चाहिए, एक्स कॉमा के एक्स का रिजल्ट चाहिए। ये तो ज़ीरो ही है, ये तो आपके पास ज़ीरो ही है ना, ये तो ज़ीरो के इक्वल आपको सिर्फ और सिर्फ एक्स कॉमा के एक्स चाहिए। ये जो है ना, ये जून 2018 में आया हुआ है। देख के तो आपको ऐसे ही लग रहा होगा कितना आसान क्वेश्चन है, बट अगर आपको नहीं किया हुआ ना, ये कंसेप्ट नहीं किया हुआ, ऑपरेटर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक अलग से ही यूनिट बना हुआ है आपके सिलेबस में। अगर आपने कभी सिलेबस उठा के देखा हुआ हो तो एक अलग से यूनिट बना हुआ है ऑपरेटर्स का। एक क्वेश्चन पक्का आता है इसमें से, और कितना आसान टॉपिक है, प्लस वन वाला बच्चा भी आराम से कर ले इसको। ओके, सो बड़े ध्यान से करो। एक्स एच एच एक्स का, एक्स का Commutator आपने देखना है एच एक्स के साथ। सो इसका मीनिंग क्या है, एक्स का देखना है के एक्स के साथ। के एक्स किसके इक्वल होता है, P X square upon two M.
P x square upon two m. ये क्वेश्चन जून 2018 में आया हुआ है। देखो कितना आसान क्वेश्चन है। अगर किसी को नहीं पता ना, अगर किसी को नहीं आता, वो पता है क्या देख के क्या बोलेगा, ज़ीरो ही आंसर होगा, और ज़ीरो भी ऑप्शन में था। हमें अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता होता तो हम बाय डिफ़ॉल्ट उसको ना ज़ीरो लगा देते हैं, बट इसका आंसर ज़ीरो नहीं था। इसका आंसर क्या था, हम अभी सॉल्व कर रहे हैं। ये वन अपॉन टू एम बाहर आ गया, मीन्स आपने commutator फाइंड आउट करना है एक्स का पी एक्स स्क्वायर के साथ। सो एक्स का पी एक्स स्क्वायर के साथ क्या आएगा, अब तो हमारी काफ़ी प्रैक्टिस होगी, आगे एक्स है तो आई एच कट प्लस का आ जाएगा, पी एक्स स्क्वायर है so means two P x आ जाएगा, टू मैंने आगे लिख दिया, सो मीन्स टू के साथ टू कैंसिल हो गया, I h cut P x upon m, ये इसका आंसर हो गया। देखो कितना आसान क्वेश्चन है। अगर आपको एच को, एच कट को एच की टर्म्स में लिखना है तो आप एच अपॉन टू पाई भी लिख सकते हो, वो आपका ऑप्शंस में देख के पता चलेगा कि एच कट की फॉर्म में आंसर पूछा गया है या फिर एच की फॉर्म में आंसर पूछा गया है। ओके, सो ये था आपके पास काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, x operator comma V x, x operator comma h x. Okay, next property देखो, operators with multiplication as their operation always commute with each other. Next आपके पास है, हमने यहाँ तक छह प्रॉपर्टीज कर ली। Okay, operator with multiplication as their operation, multi operators with multiplication as their operation, जिनकी ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन है वो ऑपरेटर्स आपस में हमेशा क्या करेंगे, कम्यूट करेंगे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपके पास, जो पार्शियल डिफरेंशिएशन ऑपरेटर है, जो पार्शियल डिफरेंशिएशन ऑपरेटर है डी बाई डी एक्स या फिर आप कर्ल बाई कर्ल एक्स बोल सकते हो, वो कि, किसके साथ कम्यूट नहीं करता, अपने ही कोऑर्डिनेट के साथ कम्यूट नहीं करता। जैसे देखो अगर मैं लिख रही हूँ डी बाई डी एक्स है और इसका एक्स के साथ मैं commutator देख रही हूँ तो वो नॉट इक्वल टू जीरो आएगा, हमें पता ही है वो क्या आएगा, नॉट इक्वल टू जीरो आएगा। अगर आप डी बाई डी एक्स का वाई के साथ देखोगे तो वो ऑब्वियसली क्या आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि फर्स्ट डेरिवेटिव है, फर्स्ट डेरिवेटिव अगर ऑपरेटर में आ रहा है उसका मीनिंग क्या है, हमने दूसरे वाले ऑपरेटर की डिफ्रेंशिएशन ही करनी है। सो मीन्स अगर आप वाई की with respect to x differentiation करोगे ऑब्वियसली वो जीरो ही आएगी। सिमिलरली अगर आप d by d x of z देखोगे वो भी क्या आएगा, जीरो। मीन्स इसका मीनिंग क्या है कि जो पार्शियल डिफरेंशिएशन ऑपरेटर है, फर्स्ट ऑर्डर, जो फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएशन ऑपरेटर है वो अपने ही, वो किसके साथ, वो वेरिएबल के साथ या फिर वेरिएबल की पावर के साथ कम्यूट नहीं करता अगर वो वाला वेरिएबल सेम ही कोऑर्डिनेट का है in with respect to that differentiation. Okay, अगर आप d, d by d by d y comma y देखोगे तो ऑब्वियसली वो भी नॉट इक्वल टू जीरो आएगा। ओके, सो आप लिख सकते हो first order partial differentiation operator, first order partial differentiation operator does not commute with position और its power if both have same coordinates. अगर दोनों के सेम कोऑर्डिनेट्स हैं तो मीन्स वो दोनों क्या, वो दोनों कम्यूट नहीं करेंगे। मीन्स जो पार्शियल डिफरेंशिएशन ऑपरेटर है वो पोजीशन के साथ या पोजीशन की पावर के साथ कम्यूट नहीं करेगा अगर दोनों के दोनों सेम कोऑर्डिनेट के हैं। Okay, for example d by d x x के साथ कम्यूट नहीं करेगा, but d by d x y के साथ कम्यूट करेगा। और अगर मैं देखूँ d by d x x square के साथ भी कम्यूट नहीं करेगा। मीन्स या तो पावर हो या फिर पोजीशन का कोई भी कोऑर्डिनेट हो, अगर सेम कोऑर्डिनेट्स हैं तो वो कम्यूट नहीं करेंगे। ओके, सो ये था हमारे पास क्या ऑपरेटर्स commutator की प्रॉपर्टीज़, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सातों की सातों प्रॉपर्टीज़ पे आपको कोई भी क्वेश्चन मिल सकता है। आपको प्रॉपर्टी दे क्वेश्चन देख के ना आपको पता लगना चाहिए एक सेकंड में कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो आपके पास एन, जो एंटीसिमेट्रिकल वाली प्रॉपर्टी है, जो हमने चार रिजल्ट्स किए हैं, ये चारों रिजल्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। X raise to power n P x, P x x raise to power n, x comma P x raise to power n, P x raise to power n comma x, ये चारों रिजल्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो, अगर एक्स आ गया, ये मैं इसके रिजल्ट दोबारा नहीं लिख रही क्योंकि आपको याद ही है। अगर एक्स आ गया तो आपने प्लस का आई एच कट लिखना है, अगर एक्स बाद में तो आपने माइनस का आई एच कट लिखना है। अगर x raise to power n है तो n x raise to power n minus one कर देना है। अगर p x raise to power n है तो n p x raise to power n minus one कर देना है। ये चारों रिजल्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बेसिस पे काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। अब हम कर रहे हैं जो भी थोड़े बहुत मीन्स जो ना थोड़े से मेरे करवाने लायक क्वेश्चन हैं, सिर्फ मैं वही करवा रही हूँ। ओके, जो बड़े ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है वो मैं नहीं करवाऊंगी क्योंकि ऑब्वियसली वो आप खुद कर सकते हो। हमने बड़ी डिटेल में किया है commutator प्रॉपर्टी को। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, हार्मिशन प्रॉपर्टी को देखेंगे, क्योंकि हार्मिशन ऑपरेटर कौन से होते हैं, क्या क्या कौन सी मतलब क्या क्या ट्रिक्स हैं आप बोल सकते हो हार्मिशन देखने के लिए, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अब हम कर रहे हैं जो हमने आज किया है commutator प्रॉपर्टी, उसके बेस्ड क्वेश्चन कर रहे हैं। यस फ्रेंड, ये क्वेश्चन देखो आप, आपको फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है x comma x comma p square की वैल्यू। पहले हम लास्ट क्वेश्चन से देखते हैं। सो लास्ट क्वेश्चन में a comma b comma c, b comma c comma a, c comma a comma b. Okay, बीच में भी ब्रैकेट है, ये बड़े ध्यान से देखना, बीच में भी ब्रैकेट है। इसका जो रिजल्ट आता है ना वो हमेशा जीरो के इक्वल आता है एंड इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं Jacobian property, Jacobian property. Okay, आप इसको सॉल्व करके देख लेना या फिर आप याद ही रख लो, a comma b comma c, b comma c comma a, c comma a comma b, ये हमेशा जीरो के इक्वल आता है। इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं Jacobian property. Okay, next question देखो, आपको दिया गया है a comma b is equal to zero, a comma c is equal to zero, then आपने बताना है इन चारों में से कौन से ऑप्शन करेक्ट है। सो, अगर ए बी का commutator जीरो है, ए सी का commutator जीरो है, तो क्या बी सी का commutator जीरो होगा? बी सी का commutator का मीनिंग क्या है? B C minus C A, but ना ही बी सी जीरो है ना ही सी ए जीरो है, मीन्स आपको ये ऑप्शन नहीं हो सकता। आप देख के ये मत दिमाग लगाना कि ए कोमा बी भी जीरो, ए कोमा सी भी जीरो, तो ऑब्वियसली बी कोमा सी भी जीरो हो जाएगा, बट ये ऐसा नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट ऑप्शन देखो, a comma b c, a comma b c का मतलब क्या है? ए कोमा बी, सी बाहर, plus b बाहर ए कोमा सी। अब देखो ए कोमा बी भी आपको जीरो दिया हुआ है, ए कोमा सी भी आपको जीरो दिया हुआ है, जीरो प्लस जीरो ये आपके पास जीरो हो गया, मीन्स जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट है। सिमिलरली आप सी एंड डी करके देखोगे ये इनकरेक्ट आ जाएंगे। ओके, नेक्स्ट देखो third question, E A comma B की आपको बताना है commutator क्या है। आपको A comma B is equal to one दिया हुआ है। Okay, A comma B one दिया हुआ है, आपने ई ए कोमा बी बताना है। अब देखो ई ए क्या होता है, यस ई ए क्या होता है, one plus A plus A square by two factorial plus A cube by three factorial plus A four by four factorial plus up to so on and बाद में क्या है आपके पास बी। ओके, सो इसका मीनिंग क्या है, अब हम लीनियरिटी प्रॉपर्टी लगा देंगे। इसका मीनिंग क्या है, one comma B plus A comma B plus A square by two factorial comma B plus A cube by three factorial comma B plus up to so on. Okay, so यहाँ पे देखो वन कोमा बी है, वन क्या है, कांस्टेंट है। अगर आप कांस्टेंट का कांस्टेंट का commutator देख रहे हो तो वो हमेशा जीरो होता है, हमने वो वाली प्रॉपर्टी यूज कर ली। Operator always commute with a constant. Okay, next देखो ए कोमा बी आपको वन दिया हुआ है, ये मैंने वन लिख लिया, plus A square comma B, A square comma B को मैं क्या लिख सकती हूँ, वन अपॉइंट टू फैक्टोरियल मैंने बाहर लिख लिया। ए स्क्वायर कोमा बी को मैं क्या लिख सकती हूँ, A dot A comma B plus A cube one upon three factorial मैंने बाहर लिख लिया। ए क्यूब बी को मैं क्या लिख सकती हूँ, A square dot A comma B plus up to so on. Okay, so अब देखो ए डॉट ए, पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। A dot A comma B, A dot A comma B को आप क्या लिख सकते हो, A A B plus A B A. A B की वैल्यू आपको वन दी हुई है, ए बी की वैल्यू आपको वन दी हुई है, मीन्स ए प्लस ए, ये कितना बन गया टू ए। यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, two A, two A divided by two, two A divided by two आपके पास क्या आ जाएगा, A, mean zero plus one plus A. Similarly अगर आप इसको सॉल्व करके देखोगे, इसको सॉल्व करके देखोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा ए स्क्वायर अपॉन टू। टू को हम क्या लिख सकते हैं, टू फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं, क्योंकि टू फैक्टोरियल टू में कोई अंतर नहीं है। A square upon two factorial plus A cube upon three factorial plus A four upon four factorial, ये सारा कुछ ऐसे ही आ जाएगा। इसका मीनिंग क्या है, ये क्या बन गया आपके पास, e raise to power a ही तो बन गया। ये किसके इक्वल है, one plus A plus A square by two factorial, ये e raise to power a तो है। So means e raise to power A comma B का जो commutator है वो किसके इक्वल आ गया, e raise to power a के। अगर आपको ए कोमा बी किसके इक्वल दिया हुआ है, वन के इक्वल दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन में आपको पूछा गया है P X comma P Y का commutator बताओ, P X comma P Y का। यस, पी एक्स किसके इक्वल होता है, I H cut minus I H cut curl upon curl X minus I H cut curl upon curl Y बाहर आपके पास फंक्शन है psi x y. Okay, psi आपको स्टेट फंक्शन दिए हुए हैं या स्टेट फंक्शन पाथ फंक्शन हमने थर्मोडायनेमिक्स में किया था। कोई भी फंक्शन स्टेट फंक्शन कब होता है? जब वो यूलर थ्योरम को यूलर थ्योरम फॉलो कर रहा हो। ओके, सो हम अभी देख रहे हैं यूलर थ्योरम क्या होती है। वैसे आपने अगर थर्मोडायनेमिक्स वाली वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ पहले थर्मोडायनेमिक्स देख लो। So minus i h cut and minus i h cut, ये दोनों हमने बाहर लिख लिया, तो ये क्या बन जाएगा? Plus i square h cut square plus i square h cut square क्या बन जाएगा? Minus h cut square. Curl upon curl x comma curl upon curl y, बाहर आ गया आपका साई। सो अब देखो इसका मीनिंग क्या है, A B minus B A, so means minus h cut square, हम अंदर ब्रैकेट में क्या आ गया, curl upon curl x curl upon curl y psi minus curl upon curl y curl upon curl x psi. इसका मीनिंग क्या है, minus i minus h cut square curl square psi upon curl x curl y minus curl square psi upon curl y curl x. अब हमने ये देखना है कि ये ज़ीरो के इक्वल है कि नहीं है। ये ज़ीरो के इक्वल क्यों होगा? क्योंकि साई क्या है, आपको स्टेट फंक्शन दिया हुआ है, साई स्टेट फंक्शन है। इसका मीनिंग क्या है कि पहले आप या तो वाई के साथ डिफ्रेंशिएशन कर लो या एक्स के साथ कर लो, या फिर पहले आप एक्स के साथ कर लो फिर वाई के साथ कर लो, दो, दोनों का रिजल्ट क्या आता है, सेम आता है। अगर कोई भी फंक्शन स्टेट फंक्शन है तो अगर आप उसका डबल डेरिवेटिव कर रहे हो, पहले वाई के साथ फिर एक्स के साथ, या फिर पहले एक्स के साथ फिर वाई के साथ, जो दोनों का रिजल्ट है वो सेम आता है। सो मीन्स इसकी वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। इसका मीनिंग जो पी एक्स पी वाई का Commutator है इसकी वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। पी एक्स पी वाई का Commutator किसके इक्वल है, ज़ीरो के इक्वल, बिकॉज हमें जो साई है वो स्टेट फंक्शन दिया हुआ है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछा गया है x comma x comma p square. यहाँ पे पी स्क्वायर है, P P x square P y square P z square नहीं दिया हुआ, अकेला पी स्क्वायर है। अकेला पी स्क्वायर का मीनिंग क्या है, P x square plus P y square plus P z square. Okay, so इसका मीनिंग क्या है, x comma x comma P x square plus P y square plus P z square. Okay, so हमें पता ही है, अब आप यहाँ पे लीनियर प्रॉपर्टी लगा दोगे तो x comma P x square plus x comma P y square plus x comma P z square, जो एक्स का पी वाई एंड एक्स का पी जेड के साथ स्क्वायर है वो तो जीरो ही हो जाएगा, क्योंकि हमने देखा ही था लास्ट वाली जो आपके पास डिफ्रेंशिएशन ऑपरेटर होता है, डिफ्रेंशिएशन ऑपरेटर पोजीशन या पोजीशन की पावर के साथ जीरो के इक्वल होता है, कम्यूट करता है अगर दोनों के दोनों कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, अगर दोनों के दोनों कोऑर्डिनेट्स अलग अलग हैं। सो मीन्स आपके पास क्या आ गया, x comma x comma P x square. अब अपने इसको सॉल्व करना है, पहले आप अंदर वाली ब्रैकेट को सॉल्व कर लो। अंदर वाली ब्रैकेट को सॉल्व करोगे तो एक्स पहले है तो मीन्स आई एच कट आ जाएगा, पी एक्स स्क्वायर है तो मीन्स टू पी एक्स आ जाएगा, एक्स कॉमा I H cut हमने बाहर लिख लिया, टू आई एच कट हमने बाहर लिख लिया, अंदर क्या रहेगा x comma p x, x comma p x की क्या होगी I h cut, so means two I square h cut square. कोई मिस्टेक तो नहीं हुई ना, पहले हमने एक्स पी एक्स स्क्वायर देखा, एक्स पी एक्स स्क्वायर हमने आई एच कट लिख लिया, टू पी एक्स ये सही है, टू आई एच कट हमने बाहर ले लिया, x comma p x, x comma p x I h cut होता है, yes, two I square h cut square, I square means negative आ जाएगा, minus two h cut square, ये आंसर आ गया। ये पहले पेपर में आया हुआ है, x comma x comma p square. P square का मतलब क्या है, P x square plus P Y square plus P Z square. So ये था हमारा आज का वीडियो commutator पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपको कहीं पर भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बता दो, ओके, तभी आपका डाउट क्लियर कर, कर पाऊंगी मैं। अब ये तो अब ये तो सिर्फ मैं यूट्यूब पे पढ़ा रही हूँ ना, अगर आप सामने बैठे होते तो हम फेस टू फेस डिस्कस कर लेते, बट आप कोई बात नहीं, आप यू आप कमेंट के जरिए मेरे को बता दो, ओके, मैं वहीं पर आपका डाउट क्लियर कर दूँगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड मैक्सिमम शेयर कीजिए। Thank you.